हेलो Youtube फैमिली, कैसे हैं आप सब? बहुत टाइम बाद आप लोगों से मेरी हाय हेलो हो रही है। और कपूर जी बैठे हैं, हम छत पे धूप के मज़े ले रहे हैं और थोड़ी सी मूंगफली रेड़ियाँ खा रहे हैं। काफ़ी टाइम हो गया था Youtube का कोई व्लॉग नहीं आया था, तो मैंने सोचा चलो बातचीत ही करते हैं, कुछ तो बातचीत करें, है ना। बच्चों के अभी पढ़ाई थोड़ी टफ चल रही है और एडिटिंग का टाइम नहीं मिलता, तो और मुझे भी घर के काम से और इंस्टा से फुर्सत नहीं मिलती है, तो मैं कर नहीं पाती हूँ। खैर काम तो चलते रहेंगे, है ना। और अगर हमें शौक़ होगा ना तो हम टाइम निकाल लेंगे, ये भी बहानेबाजी होती है। और मैंने सोचा कि आज हम एक ब्लॉग बनाते हैं जिसमें हम बातचीत करते हैं। और मैं ना आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि हम किस टॉपिक पे बनाएं, क्योंकि जो हमारी ना लव स्टोरी थी ना, मैं उसके ऊपर ना पूरा खोल के वीडियो बनाना चाहती हूँ। हमने एक ऐसे बताई थी, पर अब कपूर जी भी इजी हो गया। पहले कपूर जी थोड़ा सा सोचते थे, पर कपूर जी भी अब इजी हो गया। वो भी कहते हैं कि हाँ शेयर करना चाहिए, काफ़ी लोगों को, बच्चों को भी हेल्प होती है। ये सब जो चीज़ हमें बहुत अच्छी अच्छी दिखती है उसके पीछे का स्ट्रगल नज़र आना चाहिए। जब स्ट्रगल नज़र आता है तो सबको पता चलता है कि हर दूर से सुंदर दिखने वाली चीज़ें इतनी खूबसूरत नहीं होती है, उसके पीछे बहुत प्रॉब्लम भी होती है। क्यों कपूर जी?
बिल्कुल।
है ना। तो अब ये कपूर जी भी इन्वॉल्व हो चुके हैं मेरे साथ सोशल मीडिया पे, और उनको भी इंटरेस्ट आ रहा है और उनको लग रहा है कि हमको हर समय सोशल मीडिया को हम नेगेटिव नहीं, हमारे हम जिस एज में आ गए हैं हम अपने एक्सपीरियंस और अपने थॉट्स लोगों के साथ शेयर करेंगे तो वो भी उनको किसी को काम आएगा। तो ये सब चीज़ें और हंसी मजाक फैमिली में जो थोड़ा हल्का फुल्का कुछ चलता रहते हैं वो हम आपके साथ शेयर करते हैं। और आप बहुत अच्छे से हमारे साथ एक फैमिली बन गए हो और आप लोग भी उसको एंजॉय करते हो। तो बस बात ये है कि हम लोगों को अपनी लाइफ को कैसे इजी बनाना है, हमारे पास थोड़ा है तो उसमें भी कैसे खुश रहना है। और कुछ नहीं, हम कहीं घूम नहीं सकते, जा नहीं सकते, बड़ा खर्चा, घर से बाहर जाना घूमना बहुत इजी नहीं है। पहले तो <laughs> सबकी तैयारियां करो, बैग बनाओ, आना जाना, और फिर उसके बाद दो दिन बाद ही बाहर जाओ ना, तो उसके बाद लगता है कि घर सबसे अच्छा है। इससे अच्छा आप छत पे बैठो, धूप सेको, फिर घर के काम भी कर लो। और जो दो दिन के बाद घूम के आते हैं ना, उसके बाद गाइस घर इतना गंदा हो जाता है, और वो रेस्ट करने के लिए, दोबारा इजी करने के लिए फिर एक हफ्ता लगता है। तो हम पता नहीं खुद ही ना अपनी लाइफ से पंगे लेते रहते हैं।
मन बहुत करता है, पर हम मिडिल क्लास को बहुत सारी चीज़ों से फेस टू फेस होना पड़ता है। हमारे लिए सारी चीज़ें रेडी नहीं होती हैं और हमें पहले उसको रेडी बनाना पड़ता है। अगर हमें कोई चीज़ एंजॉय करनी है तो, अगर हमें छत पे भी बैठना है तो पहले हम छत को साफ़ करेंगे अच्छे से, उस पर बैठने की जगह बनाएंगे तरीके से, तभी हम उसमें छत का एंजॉय भी ले सकते हैं। ये नहीं है कि छत है तो जाके बैठ जाएंगे, कोई मेड आएगी वो साफ़ कर देगी, वो हमारे लिए कारपेट बिछा देगी। <laughs> ये सब हमें खुद ही करना होता है, है ना। तो वो देखो मेरे पीछे कितना सुंदर गुलदावदी का फूल उगा हुआ है। क्या बोलते हैं इसको फूल को, ये विंटर में ही खिलते हैं और बहुत ही प्यारा फ्लावर लगा हुआ है। ऐसी छोटी छोटी चीज़ों में खुशियाँ ढूंढ लेते हैं, है ना। छोटे छोटे प्लांट लगा लिए छत पे। इतनी बड़ी छत तो नहीं है पर देखने वालों को ना हमारी छत बड़ी प्यारी लगती है। काफ़ी लोग खुश होते हैं हमारी छत देख के। तो इसलिए खुश होते हैं क्योंकि जितना है ना उतने में खुश रहोगे ना आप तो लोगों को पॉजिटिव वाइब मिलेगी, है ना। और कोशिश हमारी यही होती है कि सबको हमारी तरफ से पॉजिटिव वाइब मिले। तकलीफ़ें गाइस हर किसी की लाइफ में है, उसको दूर भगाने का सबसे बेस्ट तरीका है कि आप हंसते मुस्कुराते अपने काम करते रहो, चलते रहो, बढ़ते रहो। और आप प्लीज़ मुझे कमेंट करके सब बताना कि हाँ, मैं और कपूर जी अपनी पूरी लव स्टोरी आपके साथ शेयर करें, क्या आप उससे पसंद करोगे? और अगर हाँ, जितनी ज़्यादा कमेंट करोगे, इंस्टा पे कमेंट करना, डीएम करना और यहाँ पे भी कमेंट करना, डीएम करना, तो हम ज़रूर करेंगे आपके साथ स्टोरी शेयर, क्योंकि हमारी स्टोरी गाइस बहुत इंटरेस्टिंग है। <laughs> मैंने अभी पूरी नहीं बताई है, अभी बहुत कम बताई है, पर अब कपूर जी मेरे साथ हैं तो कपूर जी कुछ बताएंगे, कुछ मैं बताऊंगी। तो जल्दी से आते हैं अपनी लव स्टोरी लेके। आपके वो ऊपर डिपेंड करता है आप चाहते हो या नहीं चाहते, ठीक है। तो अपना ख्याल रखो, खुश रहो, हंसते रहो, मुस्कुराते रहो और खूब तरक्की करो।